राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको दूबड़ी आठे या दुर्वाष्टमी भी कहते हैं, उसकी कहानी सुनाने जा रही हूँ। एक बार एक गांव में एक साहूकार पति पत्नी थे। उनके आठ बेटे थे। जब सबसे बड़ा बेटा विवाह लायक हुआ तो साहूकार ने अपने बेटे का विवाह तय कर दिया। शादी का मुहूर्त निकलवाया तो वह मुहूर्त दूबड़ी आठे का निकला। साहूकारनी दूबड़ी आठे की पूजा नहीं करती थी, ना ही व्रत करती थी। उसके बड़े बेटे के फेरों के समय एक नाग आकर उसे डस लेता है। इस तरह साहूकार के सात बेटे फेरों के समय नाग के डसे जाने से मर गए, क्योंकि उन सभी के विवाह का मुहूर्त दूबड़ी आठे का ही निकला था। आठवें बेटे की शादी करने से साहूकार पति पत्नी घबराने लगे। जब भी रिश्ता आता तो वे मना कर देते, क्योंकि उन्हें लगता था कि उनका एक ही लड़का है और शादी करेंगे तो यह भी मर जाएगा। घर में साथ साथ विधवा बहुएं थी, लेकिन विवाह, जन्म और मृत्यु को कौन टाल पाया है। एक न एक दिन ये सभी काम अपनी नियत तिथि पर जरूर होते हैं। आठवें लड़के का विवाह भी तय हो गया। घर में शादी का काम करने के लिए कोई सुहागिन महिला नहीं थी। साहूकारनी की हिम्मत टूट चुकी थी। साथ साथ घर में विधवा बहुएं थी। तब साहूकारनी ने अपने आठवें पुत्र से कहा कि तुम्हारे दूर की रिश्ते की एक मुंह बोली बहन है, तुम शादी का काम करने के लिए उसे ले आओ। तब आठवां लड़का अपनी बहन को लेने के लिए उसके गांव पहुंचा। उस समय उसकी बहन सूत काट रही थी। कुकड़ी का तार बार बार टूट रहा था, इसलिए बहन अपने भाई से मिलने के लिए नहीं उठी। तब भाई ने अपनी बहन से कहा, बहन रुकूं या चला जाऊं, तू तो मुझे देखकर उठती ही नहीं। तब बहन ने कहा कि भाई, टूटे तार पर अगर उठते हैं तो भाई का अपशकुन होता है, इसीलिए मैं नहीं उठी। अब तार जुड़ गया है। तब बहन ने उठकर भाई का स्वागत किया और बहन दौड़ी दौड़ी पड़ोसन के पास गई कि अगर कोई प्यारा मेहमान घर आए तो क्या करना चाहिए। बहन तो बेचारी बौखला गई, सब कुछ जानती थी फिर भी वह भूल गई। पड़ोसन उससे चिढ़ती थी। उसने कहा कि तेल का पोछा लगा दे और घी में चावल बना दे। बहन बेचारी भोली बौखलाई सी भाई को देखकर प्यार में डूबी हुई कुछ समझ नहीं पाई। जैसा पड़ोसन ने कहा उसने वैसा ही किया, लेकिन न तो चौका सूख रहा था, नहीं चावल बन रहे थे। तब भाई ने बहन से कहा कि बहन बहुत भूख लगी है, तुम्हारा तो खाना ही नहीं बन पाया है। बहन ने पड़ोसन वाली बात अपने भाई को बताई। तब भाई ने कहा कि बहन तेरी पड़ोसन झूठ बोलती है, तुम पानी से चौका लगाओ और पानी में ही चावल बनाओ। तब बहन ने वैसा ही किया और अपने भाई को बैठाकर अच्छे से जिमाया। फिर भाई ने कहा कि बहन मैं तुम्हें लेने आया हूँ क्योंकि मेरी शादी तय हो गई है। बहन ने कहा कि भाई मैं तो नहीं चल सकती, मेरे बहुत काम पड़ा है। इस तरह रात्रि को वो अपने भाई को घर ही रोक लेती है। सुबह अंधेरे में ही उठी, चक्की में आटा पीसा और अपने भाई को रास्ते में खाने के लिए लड्डू बनाए और अपने भाई को रास्ते में खाने के लिए लड्डू बांध दिए। सुबह जब उसके बच्चे सोकर उठे तो उन्होंने अपनी माँ से रोटी मांगी। तब उसकी बहन ने कहा कि तुम्हारे मामा के लिए मैंने लड्डू बनाए थे, उनमें से कुछ लड्डू पड़े हैं, वो खा लो। बच्चों ने जैसे ही लड्डुओं को देखा तो कहा कि माँ, लड्डू का रंग नीला और काला क्यों है? उसकी बहन ने जब लड्डुओं का रंग देखा तो उसके पाँव के नीचे से जमीन सरक गई। जब वह चक्की के पास गई तो उसने वहां सांप के अवशेष देखे। उसने अपने पति और सास को पूरी बात बताई। बहन ने पूत पालने में छोड़ा, साजन सेज में छोड़ा, दूध चूल्हे पे छोड़ा, गाय गुआड़े में छोड़ी, भैंस बाड़े में छोड़ी, छाछ बिलौने में छोड़ी और जिस तरफ उसका भाई गया था अपने भाई को बचाने के लिए उसी दिशा में दौड़ पड़ी। रास्ते में वो सबसे पूछती गई कि मेरा भाई किस दिशा में गया है। पनघट पर कुछ औरतें पानी भर रही थी। उन्होंने कहा कि बहन तुम्हारा भाई इस दिशा में गया है। बहन ने पाँव में चप्पल भी नहीं पहनी थी। वह अपने भाई को बचाने के लिए दौड़ रही थी। तभी उसे उसका भाई एक पेड़ के नीचे चबूतरे पर बैठा हुआ मिला। बहन ने कहा कि भैया तुमने लड्डू खाए या नहीं? भाई ने कहा कि बहन अभी तक तो लड्डू नहीं खाए हैं। बहन ने वो लड्डू लिए और वहीं पेड़ के नीचे खड्डा खोद कर गाड़ दिया और बहन ने कहा कि भैया मैं तुम्हारे साथ ही चलूंगी, काल तो अभी से तेरे सिर पर मंडरा रहा है। भाई ने कहा बहन मैं तो तुझे लेने ही आया था, परंतु तूने ही मना कर दिया। अब दोनों बहन भाई घर की ओर चल पड़े। आधे रास्ते में बहन को पानी की प्यास लगी। बहन ने कहा कि भाई मुझे प्यास लगी है। भाई ने कहा बहन तुम यहीं पेड़ के नीचे बैठो, मैं तुम्हारे लिए पानी लाता हूँ। तब बहन ने कहा नहीं भाई, तू यहीं पेड़ के नीचे बैठ, मैं कुएं पर पानी पीकर आती हूँ। बहन कुएं के पास पानी पीने गई तो वहाँ एक बहुत बुजुर्ग महिला बैठी थी।
वो मिट्टी से कुछ बना रही थी, कुछ बिगाड़ रही थी। बहन ने पूछा कि तुम कौन हो और यहाँ क्या कर रही हो? बुढ़िया ने कहा कि मैं बेमाता हूँ। एक साहूकार के आठवें बेटे की शादी है, उसके सात बेटे तो मर चुके हैं, अब आठवां भी मरने वाला है। मैं उसी के लिए ढाकनी घड़ रही हूँ। बहन समझ गई। वो समझ गई कि वो उसी के भाई की बात कर रही है। तब उसने पूछा कि उसे कैसे बचाया जा सकता है। बेमाता ने कहा कि अगर उसके दूर या पास की कोई बहन या बुआ दुबड़ी आठे की पूजा करे, शादी में उल्टे सीधे नेग करे, गाली निकाले, करड़ कोसे, अपशकुन करे, बारात के साथ जावे, तेली से तांत लावे, कुमार से हांडी और ढक्कन लावे, काचा करवा लावे, फेरों में नाग जब डसने आए तो काचे करवे में कच्चा दूध नाग को पिलावे, और जब नाग दूध पीने लगे तो उसे हांडी में बंद करके ढक्कन लगा दे, और जब नागिन अपने पति को छुड़ाने आए तो उससे अपने भाई की आयु मांगे। बस फिर क्या था, बहन उसी समय से चालू हो गई। उसने अपने भाई को बहुत गालियां निकाली। अरे सत्यानाशे, अरे करम फूटे, तुझे मौत क्यों नहीं आई, तू मर क्यों नहीं गया, तेरी आंखें क्यों नहीं फूट गई। भाई ने अपनी बहन का जब ऐसा रूप देखा तो उसे बहुत आश्चर्य हुआ। उसने कहा, बहन तू तो बहुत सीधी थी, तुझे क्या हो गया, तेरे पीछे कोई भूत प्रेत तो नहीं लग गया है। परंतु बहन कुछ नहीं बोली। राम राम करते हुए भाई उसे लेकर अपने घर पर आया। जब भाई का बान बैठने लगा तो बहन बोली, इस करम फूटे का बान चौकी पर नहीं बैठने दूंगी, सिल्ला पर बैठाऊंगी। जिद करने लगी। सभी ने उसे बहुत समझाया परंतु वह किसी की नहीं मानी। और जब उसकी निकासी निकलने लगी तो उसने कहा कि इस करम फूटे की निकासी सामने के दरवाजे से नहीं, हवेली के पीछे के दीवार से निकलवाऊंगी। घर के और गांव के सभी बड़े बूढ़ों ने उसे बहुत समझाया, लेकिन उसकी जिद के आगे किसी की नहीं चली। तब मकान के पिछले दरवाजे को तोड़कर निकासी निकाली गई। तभी सामने का दरवाजा भरभरा कर गिर गया। सभी ने कहा कि बहन ने तो अपने भाई को बचा लिया, नहीं तो यह अभी मर जाता। जब बारात जाने लगी तो बहन ने फिर से जिद करी कि मैं भी बारात में जाऊंगी। उस समय, उस जमाने में कोई औरतें बारात में नहीं जाती थी, परंतु वो गालियां देने लगी। वापस से घर के और परिवार के और गांव के लोगों ने उसे बहुत समझाया, परंतु वह नहीं मानी। तब गांव के एक बड़े बूढ़े ने कहा कि कोई आंट नहीं है, इसे भी बारात में चलने दो।
जब बारात आधे रास्ते में पहुंची तो बहुत तेज धूप पड़ रही थी। सभी बारात और दूल्हे एक बड़ के पेड़ के नीचे विश्राम करना चाह रहे थे, लेकिन उसने बड़ के पेड़ के नीचे किसी को नहीं बैठने दिया। उसने कहा, इस करम फूटे की बारात को मैं पेड़ के नीचे नहीं बैठने दूंगी, सब धूप में ही बैठो। सारे बाराती और दूल्हा परेशान हो गए और सबको धूप में ही विश्राम करना पड़ा। तभी अचानक वो बड़ का पेड़ भी भर भरा कर गिर पड़ा। सभी लोगों ने कहा कि बहन ने तो दूल्हे की ही नहीं पूरी बारात की जान बचाई है। सभी ने उसकी बहुत बड़ाई करी। जब वे समधी के द्वार पर पहुंचे तो उसने कहा कि वरमाला मैं सामने के दरवाजे से नहीं होने दूंगी और आरती चौमू के दीपक से नहीं करने दूंगी। जगमगाते खीरा का थाल लेकर आओ, उसी से मेरे भाई की, मेरे करमफूटे भाई की आरती करो। बारातियों ने और समधी ने बहुत समझाया, परंतु उसने किसी की नहीं सुनी। तोरण मारते वक्त सामने का दरवाजा भर भरा कर गिर गया और आरती करते समय ऊपर से सांप आकर गिरा और वह जगमगाते खीरे में जलकर भस्म हो गया। अगर खीरा न होता तो सांप दूल्हे को काट लेता और अगर सामने के दरवाजे से तोरण होता तभी भी दूल्हा मर जाता। सभी ने वापस बहन की बहुत बड़ाई करी। जब फेरे होने लगे तो बहन ने कहा कि मैं दूल्हा और दुल्हन के बीच में बैठूंगी। सबने बहुत समझाया, परंतु वह नहीं मानी। दो फेरे होते ही सांप आया। बहन ने सांप के आगे कच्चा दूध का करवा भर कर रख दिया। सांप जैसे ही दूध पीने लगा तो बहन ने उसे तांत से बांधकर हांडी में डालकर ढक्कन लगा दिया और अपने पांव के नीचे दबाकर बैठ गई। और वो पंडित जी से और लोगों से बोली, अब आराम से शादी की रस्में पूरी करो। तभी वहां नागिन सू साती फू फाती आई और वह बहन से कहने लगी, अरे पापिन हत्यारिन, मेरे सांप को छोड़। तब बहन ने कहा, अरे नागिन, तू एक घड़ी में ही घबरा गई। मेरे तो साथ साथ भाभियां विधवा बैठी हैं, उनके दुख का तुझे क्या अंदाजा। सर्पनी ने कहा कि तू मेरे सांप को छोड़ दे। तब बहन ने कहा कि मैं एक शर्त पर ही तेरे सांप को छोड़ूंगी, मेरे सातों भाइयों को तुझे जीवित करना होगा और मेरे इस भाई को भी तुझे जीवन दान देना होगा, तभी मैं तेरे सर्प को छोड़ूंगी। सर्पनी ने कहा कि जा, मैंने छोड़ा और मैंने सबको जीवित कर दिया। सर्पनी ने उसके सातों भाइयों को जीवित कर दिया और आठवें भाई को भी जीवन दान दे दिया। तब बहन ने उसके सर्प को छोड़ दिया। बहन अपने आठों भाई और भाभियों को बारात सहित लेकर वापस अपने घर की ओर रवाना हो गई। तब रास्ते में दुबड़ी आठे आई। तब बहन ने कहा कि हम दुबड़ी आठे की पूजा करेंगे और कहानी सुनेंगे।
तब सबने कहा कि इसकी तैयारी कैसे करेंगे? बहन ने कहा कि सब हो जाएगी। जैसे ही वो एक जगह दूबड़ी आठे माता का नाम लेकर बैठे, तभी वहां पाटा भी अपने आप आ गया, बेर का पेड़ भी उग आया, वहीं पर बिरिये से भरा हुआ टोकरा भी उन्हें मिल गया, पूजन की सारी सामग्री भी उनके पास आ गई। बहन ने अपने आठों भाइयों और भाभियों के साथ पूजा करी, काटा पासा व कथा कही। फिर बिरियों से सबने बायना निकाला। तब बहन ने अपने सभी भाभियों से कहा कि हमेशा भादवा सुदी आठे को दूबड़ी की पूजा करना, काटा पासना और पूजा करना और कथा कहानी सुनना और व्रत करना। उधर साहूकार और साहूकारनी घर की छत पर बैठकर बारात का इंतजार कर रहे थे। मनी मन सोच रहे थे कि अगर आज उनका आठवां बेटा भी मर गया तो वो छत से कूदकर जान दे देंगे। तभी एक पनिहारिन ने आकर कहा, अरे सेठ जी और सेठानी जी, आपकी बेटी आपके आठों पुत्रों आठों भाभियों को लेकर बारात सहित आ रही है, उनके स्वागत की तैयारी करो। साहूकार और साहूकारनी बोले, ताने क्यों मारती हो, क्यों मजाक उड़ाती हो? तब पनिहारिन ने सौगंध खाकर कहा कि मैं सच कह रही हूँ। छत के ऊपर से साहूकार और साहूकारनी को सामने से धूल का गुबार उड़ता हुआ दिखाई दिया। जब वो थोड़ा और पास में आए तो उनको विश्वास हो गया। उन्होंने अपने सभी बहुओं और बेटों का स्वागत किया। थोड़ी देर बाद बहन ने कहा, माँ बाबूजी, अब मैं वापस अपने घर जा रही हूँ। साहूकार और साहूकारनी ने कहा कि बेटी कुछ दिन और अपनी भाभियों के साथ रहो। बहन ने कहा कि नहीं माँ, पूत पालने में, साजन सेज में, गाय ग्वाड़े में, भैंस बाड़े में, छाछ बिलोने में और दूध चूल्हे पर छोड़कर अपने भाई की जान बचाने के लिए उसके साथ दौड़ी चली आई हूँ। माँ, मेरा बहुत काम रुका हुआ पड़ा है, मुझे जाना ही पड़ेगा। भाइयों ने अपनी बहन को बहुत सा धन दो, दौलत देकर विदा किया और उसे वापस उसके ससुराल छोड़ने आए। रास्ते में वही स्थान उसे वापस से मिला जहां उसने जहर वाले लड्डू जमीन खोद कर गाड़े थे। बहन ने उसी स्थान को वापस खोदा तो उसमें जहर के लड्डू सोने चांदी के सिक्कों में बदल गए। बहन ने उनमें से कुछ सोने चांदी के सिक्के अपने भाई को देने चाहे, लेकिन भाइयों ने कहा कि नहीं बहन, इस पर तो तुम्हारा हक है, इसकी तो तुम ही हकदार हो। हे दूबड़ी आठे माता, जैसा आपने उनका भला करा वैसा सबका करना। कहानी कहने वाले की, सुनने वाले की और हुकारा भरने वाले की। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। धन्यवाद। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप मेरे साथ इसी तरह बने रहें। धन्यवाद।